Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे हो गए, ऐसे ही अच्छे और तंदुरुस्त रहिएगा। दोस्तों आप सभी को बताया कि फिफ्थ ऑफ जुलाई को CA FINAL और इंटर का रिजल्ट लगा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें सक्सेसफुल रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स का यहाँ रैंक भी आया है, कुछ स्टूडेंट ने दोनों ग्रुप निकाला है, तो कुछ स्टूडेंट ने ग्रुप वन या ग्रुप टू, ओके एक ग्रुप निकाला हुआ है। इन सारे सक्सेसफुल स्टूडेंट्स को मैं मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा। दोस्तों ऐसे ही मेहनत कीजिएगा और लाइफ में ऐसे ही सक्सेसफुली आगे बढ़िएगा। आ, दोस्तों आपको सभी को बताया कि ये one of the toughest exam है। कुछ स्टूडेंट्स अनफॉर्चुनेट भी रहे हैं, पर मैं ये कहूँगा कि आपको हिम्मत नहीं हारना है, पूरे एनर्जी के साथ फिर से आपको मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है और आने वाले अटेम्प्ट में आपको सक्सेसफुल होना है। भगवान झोली में आपके लिए बहुत कुछ लेके बैठा हुआ है, तो बस आपको उतनी कड़ी मेहनत करनी है, भगवान आपको जरूर सक्सेस हासिल करने में हेल्प करेगा। जैसे मैं हर क्लास में कहता हूँ, जो भी हुआ ठीक हुआ, लेकिन अब जो होगा वो बहुत अच्छा होगा और इसके लिए आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ना है। दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट के बाद कंटिन्यूस स्टूडेंट्स के मुझे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं। ओके, जैसे सर नवंबर 23 एग्जाम के लिए फाइनल और इंटर लेवल पे अमेंडमेंट्स कब आएगी, क्या आपके fast track revision videos available है क्या, sir self study book for IDT amended books available है क्या for final as well as inter, sir आपके जो chapter wise chart revision videos जो है जो बड़े हेल्पफुल होते हैं नवंबर 23 एग्जाम के लिए कब आने वाले हैं, और सर जैसा इंडिया टूर है फॉर सुपर 50 और 30 क्वेश्चन डिस्कशन जो होता है जहाँ फिजिकली मैं जाता हूँ, तो इनके शेड्यूल क्या रहने वाले हैं। तो चलो स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो अमेंडमेंट्स, इंस्टीट्यूट की स्टैट्यूटरी अपडेट्स आ चुकी है, तो डेफिनेटली आपको अमेंडमेंट्स जल्दी जल्द मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों मैं अमेंडमेंट्स रिकॉर्ड करूंगा और आ, कोशिश करूंगा कि आपको जल्द से जल्द दो, तो भी मैं ये सारी अमेंडमेंट्स अपलोड कर दूंगा यहाँ पे ट्वेल्व टू फिफ्टीन जुलाई के बीच में। आई रिपीट, ट्वेल्व टू फिफ्टीन जुलाई के बीच में ये अमेंडमेंट्स इस बार कुछ भी ज़्यादा नहीं है, गिन कर दस से पंद्रह पेजेस है। सर ऐसा आप क्यों बोल रहे हो कि अमेंडमेंट्स ज़्यादा नहीं है, क्यों? क्योंकि आपको नवंबर ट्वेंटी थ्री एग्जाम के लिए यहाँ जो फाइनेंस एक्ट 2022 अप्लीकेबल रहेगा, जिसकी सारी अमेंडमेंट्स हमने लास्ट अटेम्प्ट में यानी मई 23 एग्जाम में ही कंप्लीट कर ली है। हाँ, आपको फिर अमेंडमेंट्स क्या है, तो आपको अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल होगी कि एक नवंबर से लेके तो 30 अप्रैल तक जो भी नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स आए हैं वो नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स आपको अप्लीकेबल हो गए। और इस बार कोई ज़्यादा नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स नहीं है, गिन के 10-15 पेजेस के अमेंडमेंट्स हैं। तो इसके लिए हमें पूरे डिस्कशन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे का टाइम लगेगा, उसके ज़्यादा टाइम लगेगा for CA final level. और इंटर लेवल पे तो मैं कहूँगा डेढ़ घंटे से ज़्यादा टाइम लगने वाला नहीं है। इसलिए ये सारी अमेंडमेंट्स जो है मैं रिकॉर्ड करने वाला हूँ और आपको मिलने वाली है मेरे यूट्यूब चैनल पे think GST think Vishal sir in between twelve to fifteen of July. Stay tune with my YouTube channel. फिर से रिपीट करता हूँ, think GST think Vishal sir. और एक चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो वी स्मार्ट एकेडमी का यूट्यूब चैनल है। तो यहाँ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो।
और ये वीडियो भी मैक्सिमम आपने सारे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करो, उसके सो उनको भी सारी जानकारी मिल जाए। तो अमेंडमेंट्स वीडियो आपको मिल जाएंगे विथ नोट्स, नोट्स आपको पीडीएफ में दी जाएगी और ये नोट्स जो वीडियो रहेगा उसके डिस्क्रिप्शन में ही आपको पीडीएफ में दे दी जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। ओके, और या फिर आपके पास कोई मेरा नोट्स होगा तो उसमें क्यूआर कोड होते हैं, वो क्यूआर कोड में भी अमेंडमेंट्स के वीडियो और नोट्स अटैच कर दी जाएगी। तो चलिए, ये बात हुई अमेंडमेंट्स की नवंबर 23 एग्जाम के लिए। अब आपका सवाल होगा सर क्या आपके fast track revision videos available है? ओके, यस, बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि सर हमने आपका कोर्स किया है 2 साल पहले, एक बार पूरा अच्छे से रिवाइज करना चाहते हैं, या 1 साल पहले किया हो और अच्छे से रिवाइज करना चाहते हैं, या आपने आईडीटी, अ, या इंटर में जीएसटी जो है, ओके, आपने सेल्फ पढ़ा हो या कहीं अदर क्लासेस की हो लेकिन आपको इतने अच्छे से नहीं समझा हो और आप रिवीजन वीडियो करना चाहते हो, तो यस बेटा, final as well as inter level पे भी मेरे रिवीजन वीडियोस अवेलेबल है। इसमें सारी अमेंडमेंट्स कवर की जाएगी। ये ब्लेंडेड वीडियो है, मतलब जो मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग है उसके साथ मैं सारी अमेंडमेंट्स, क्योंकि इस बार कोई, कोई अमेंडमेंट्स ज़्यादा नहीं है, गिनकर 15 पेजेस के, तो सारे अमेंडमेंट्स इसमें मैं कवर करके आपको दे दूंगा। तो ये ब्लेंडेड वीडियो आपको मिल जाएंगे और ये वीडियोज़ आपको अवेलेबल हो जाएगी हमारे वेबसाइट पे we smart academy dot com पे। साथ साथ में ये वीडियोज़ आपको हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर्स, ओके, वहाँ से भी आप ये वीडियो बाय कर सकते हो। आपको इसमें अमेंडमेंट्स के साथ तो सारी कंप्लीट नोट्स दी जाएगी। तो चलिए, ओके, आप final as well as inter level पे, दोनों लेवल पे आपको वीडियो मिल जाएंगे। अब मैं आपको ये कह दूं कि इंटर लेवल पे जैसे जीएसटी कॉम्पैक्ट मैंने बुक का नाम रखा है, तो वो भी आपने ध्यान रखना है। तो चलिए दोस्तों, ये हो गया about fast track revision videos. और सच में कहूँ तो ये आपका सुपर कॉन्फिडेंस बिल्ड कर देंगे। अगर आईडीटी में अपने आप पे थोड़ा भी डाउट होगा या कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में आपको डाउट होगा तो ये रिवीजन वीडियोस आप कर लो। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि फास्ट ट्रैक रिवीजन वीडियोस ये जो है यहाँ CA FINAL में मात्र 100 आवर्स का है। 100 आवर्स में हम बहुत अच्छे से इन डेप्थ में पूरा अच्छा रिवीजन कर लेंगे, जिसमें यहाँ पे, अ, अ, जीएसटी भी हो जाएगा, कस्टम्स भी हो जाएगा और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, जो नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2023 आपको अप्लीकेबल है, वो भी मैं अच्छे से आपका डिस्कस कर दूंगा। तो 100 आवर्स में हो गए। और अगर आप इंटर लेवल पे है तो पूरा जीएसटी हमारा 50 आवर्स में पूरा डिस्कशन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये कोर्स आप हमारे वेबसाइट पे, हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर की वेबसाइट से बाय कर सकते हो। अब चलो नेक्स्ट बात करते हैं। सर, आ, आ, क्या हमें सेल्फ स्टडी के लिए बुक आपकी अवेलेबल है? तो इस बार मैंने बहुत अच्छी बुक बनाई है फाइनल लेवल पे, आईडीटी सिंप्लीफाइड। नाम ही कहता है, बहुत ही सिंपल तरीके से ल्यूसिड लैंग्वेज में पॉइंट वाइज मैनर में एग्जाम ओरिएंटेड मैंने बुक्स बना के दी है। बहुत सी बार क्या होता है कि आपको सिर्फ एग्जाम, आपको कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग क्लियर है, लेकिन एग्जाम में पॉइंट वाइज मैनर में कैसा लिखना, लिमिटेड कितना लिखना, सिंपल लैंग्वेज में कैसा लिखना, ओके, तो इस तरह से ये बुक बनाई गई है जिसको मैं आईडीटी सिंप्लीफाइड कहता हूँ एट CA FINAL लेवल। अगर आपको ये बुक बाय करना है तो आपको इसमें जीएसटी का, कस्टम्स का बुक मिलेगा और के साथ साथ में आपको जो आईडीटी सिंप्लीफाइड में सुपर कॉम्प्रिहेंसिव 50 क्वेश्चंस का भी डिस्कशन रहेगा। इंटर लेवल पे भी जीएसटी कॉम्पैक्ट के नाम से आपको सेल्फ स्टडी बुक मिल जाएगी, साथ साथ में उसके साथ सुपर 25 क्वेश्चंस का भी डिस्कशन, अ, मतलब वो सुपर 25 क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। तो सेल्फ स्टडी के लिए आपको जो है ओके ये बुक्स अवेलेबल होगी। और एक अच्छी बात कहता हूँ कि जो भी स्टूडेंट यहाँ सेल्फ स्टडी के लिए बुक लेना, लेने वाला है, ये कंप्लीटली अपडेटेड और अमेंडेड है फॉर नवंबर 23 एग्जामिनेशन। ये पूरा मेरे पे विश्वास रख सकता है और ये बुक बाय कर सकता है। नेक्स्ट मैं आपको ये कहूँ, इस बुक में बहुत सारे मैंने क्यूआर कोड दिए, जैसे मेरे क्वेश्चनर का जीनी बुक दिया है, डिजिटल बुक दिया है जिसमें वीडियो अटैच है, तो वो अगर सेल्फ स्टडी करता है और उसको मेरा क्वेश्चनर डिस्कशन करना है तो क्वेश्चनर डिस्कशन में उसको डिजिटल बुक विथ वीडियो भी अवेलेबल हो जाएगा। तो चलो ये फायदेमंद है। फिर एक सवाल आपका ये आ सकता है कि सर ये चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन जो है आप यूट्यूब पे फ्री देते हो, ये कब से स्टार्ट होने वाला है? तो दोस्तों मैं आपको ये कह दूं कि आप सभी को पता है कि ये नवंबर 23 एग्जाम जो है, <clears throat> नवंबर 23 एग्जाम ये हमारा लास्ट अटेम्प्ट है। तो इसका chapter wise chart revision videos जो है आ, ये ऑलरेडी यूट्यूब पे जो अवेलेबल है वो आप चैप्टर वाइज रिवीजन वीडियोस अभी कर सकते हो क्योंकि अमेंडमेंट ज़्यादा नहीं है। ओके, तो अमेंडमेंट 15 पेजेस की है, वो भी नोटिफिकेशन और सर्कुलर है। तो जो already existing chapter wise chart revision videos है फाइनल और इंटर लेवल पे रैपिड रिवीजन करके, तो आप ये देख सकते हो, साथ साथ में अमेंडमेंट कर लो अगर किसी को अभी इमीडिएट देखना है। अदरवाइज उनको अपडेटेड चार्ट रिवीजन वीडियोस देखना है तो वो मैं अपलोड करूंगा मार्च फर्स्ट वीक में। तो मैं तो आपको कहूँगा ज़्यादा बेनिफिशियल ये है कि जो अभी एग्जिस्टिंग है वो देख लो <clears throat> वो देख लो, साथ साथ में ये अमेंडमेंट्स कर लो, आपका बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। ओके, तो जल्द आपकी रिवीजन भी हो जाएगी, तो आपके लिए डेफिनेटली ये हेल्प करेगा। क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि अगर आप फटाफट चैप्टर रिवाइज कर लेते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस आप मेरे क्वेश्चन पे करो, यही सही अप्रोच रहेगा आपका आईडीटी का आने वाले अटेम्प्ट में। तो chapters chapter wise chart revision से फटाक से कंप्लीट करो, पूरा चैप्टर्स रिवाइज होने के बाद मेरे क्वेश्चन में आ जाओ और क्वेश्चन डिस्कस करो, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो दोस्तों अगर आपको कंप्लीटली नए अपडेटेड वीडियोस चाहिए अमेंडमेंट के साथ तो वो आएगी मार्च में, लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि chapter wise chart revision videos जो एग्जिस्टिंग है वो देख लो, प्लस अमेंडमेंट्स देख लो, खत्म। ओके, इससे बेस्ट और क्या है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आ, सर आपने लास्ट टाइम इंडिया टूर में स्पेशली हर सिटी में जाके ओके यहाँ सुपर 50 क्वेश्चंस फाइनल लेवल पे <clears throat> आईडीटी के और सुपर 30 क्वेश्चंस इंटर लेवल पे ओके यहाँ पे डिस्कस किए थे जीएसटी के। तो सर इस बार के आपके इंडिया टूर के कब से स्टार्ट होने वाला है, इसकी डेट अभी तक फाइनल नहीं हुई है। जैसे ही फाइनल होगी मैं इसका वीडियो रिकॉर्ड करके आपको जरूर बताऊंगा। Stay tuned with our YouTube channel. So दोस्तों ये सारा ओके डिस्कशन मैंने यहाँ पे किया है, पर उसके बाद भी आपके कोई कमेंट्स और क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट्स जरूर दीजिएगा। मेरे कंटिन्यूस वीडियो आते रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर और आपके क्वेश्चंस पे ही मैं नए वीडियोज़ रिकॉर्ड करते रहूँगा और आपको क्लैरिफाई करते रहूँगा। आई होप इसमें आपको कोई क्वेश्चन या डाउट नहीं होगा। सो दोस्तों मैं कहता हूँ आने वाला अटेम्प्ट आपका होगा, पूरे एनर्जी के साथ आगे बढ़ना है और भगवान ने आपको एक बहुत अच्छा गिफ्ट दिया है और वो है ट्राई करते रहना चाहिए। कोशिश जो जिंदगी में करते रहेगा वो कभी नहीं हारता है। तो हो सकता है कि सक्सेस थोड़ी लेट मिले, लेकिन कोशिश ये इतनी बड़ी पावर है और आशा है, ये तो हमारा विटामिन है, आदमी जीता इसलिए है। तो एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ, एक अच्छी आशाओं के साथ आप आगे बढ़ो और ओके यहाँ पे कोशिश करते रहो, जरूर आप आने वाले एग्जाम में ओके सीए बन जाओगे या सीए इंटर क्लियर हो जाओगे। मेरे बेस्ट विशेष आपके साथ है। Thank you, thank you to all of you.